Kamal Dadialla लेंगी Isha Malviya पर लीगल एक्शन। आखिर क्यों बुलाया Isha ने कमल को Aunty? हेलो एंड welcome, आप देख रहे हैं First India Telly और मैं हूं आपके साथ स्नेहा सिंह। Udaariya fame actress Kamal Dadialla ने कहा वो लेंगी Isha Malviya के fans पर लीगल एक्शन। kamal dadialla और Isha Malviya जो कि उडारिया पर थे को स्टार, दोनों के बीच की अनबन तब से शुरू हुई। दोनों के बीच में सेट पर भी काफ़ी नोकझोंक होती थी, पर ये नोकझोंक तब बढ़ गई जब Isha Malviya गई बिग बॉस सेवनटीन के घर में, जहां पर कमल ने सरेआम किया अभिषेक को सपोर्ट और क्रिटिसाइज करती रही ईशा को, जिसके बाद से ईशा के फैंस ने कमल पर करना स्टार्ट कर दिया हेट कमेंट। पर हाल ही में एक वीडियो शेयर करते हुए कमल बोली कि ईशा के फैंस उन्हें कर रहे हैं बहुत ज़्यादा troll. ट्रोलिंग इस कदर बढ़ गई है कि उनके फैंस अब कमल की फैमिली को भी करने लगे हैं हैरेस, जिस पर कमल बोली अगर ये सब कुछ जल्दी बंद नहीं हुआ तो मैं इस पर लूँगी लीगल एक्शन। वहीं इस वीडियो पर रिएक्ट करते हुए ईशा बोली कि इस आंटी को कोई काम दे दो, जिस बात के बाद ईशा भी हुई बुरी तरीके से troll. लोगों ने कहा फेम मिलने से अपने संस्कार भूल गई हैं Isha Malviya. तो आपको क्या लगता है इन दोनों के बीच की ये कोल्ड वॉर आखिर कब और कहाँ जाके ख़त्म होगी? क्या ईशा को कमल को आंटी बुलाना सही था या गलत? हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइए और चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।